नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों AITT 112 से रिलेटेड एक काफ़ी कॉमन डाउट है अटेंडेंस को लेकर। काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं कि अटेंडेंस कितनी होनी चाहिए एग्ज़ाम में बैठने के लिए और कैसे हम चेक कर सकते हैं कि हमारा अटेंडेंस अपडेट है कि नहीं है। तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आपकी अटेंडेंस कितनी होनी चाहिए और आप कैसे चेक करेंगे कि आपकी अटेंडेंस अपडेट है कि नहीं है। ठीक है, अटेंडेंस से रिलेटेड जो भी आपके मन के अंदर डाउट थे इस वीडियो के अंदर आपके क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको IBM वाला पोर्टल ओपन करना है, अप्रेंटिसशिप पोर्टल। ठीक है, उसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है और लॉगिन हो जाना है। तो हम लॉगिन कर लेते हैं। तो दोस्तों लॉगिन करने के बाद कुछ नया पेज इस टाइप का ओपन हो जाता है और जहां पर आपको देखने को मिलेगा कैंडिडेट डैशबोर्ड और यहां पर आपकी फ़ोटो और आपका नाम लिखा हुआ होगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट, एप्लीकेशंस और इनविटेशन रिसीव्ड। लेफ्ट साइड की अगर बात करूँ तो लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिलेगा profile, contract, DT assessment, DT AITT exam और DT certification और AITT grievance और बाकी और भी ऑप्शंस हैं। ठीक है, तो आप देख लीजिएगा। हमें देखना है कि हमारे अटेंडेंस अपलोड है कि नहीं है और नहीं है तो क्यों नहीं है। ठीक है, क्योंकि सबसे बड़ा क्वेश्चन तो यही है और इस वीडियो का मकसद भी यही है कि अटेंडेंस अपलोड क्यों नहीं है और अगर है तो हमें शो क्यों नहीं कर रही है। ठीक है, और कितना होना चाहिए परसेंटेज हमारे अटेंडेंस का। ये डाउट जो है काफ़ी कॉमन डाउट है और काफ़ी लोगों ने मेरे से पूछा है कि अटेंडेंस कैसे चेक करें और अटेंडेंस कितनी होनी चाहिए अप्रेंटिस के अंदर। मे बी इस वीडियो के अंदर आपका सारा डाउट क्लियर हो जाए। ठीक है, तो आपको क्या करना है, लेफ़्ट साइड में आपको देखना है DT assessment वाला ऑप्शन। DT assessment के ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। ठीक है, जैसे हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का एक नया पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा contact code, NSPA, attendance, attempt, status, AITT mark status, reason for non eligibility और एक्शन। हमें क्या देखना है, अटेंडेंस। जैसा कि मैंने आप सभी को बोला, अटेंडेंस में सभी का यहाँ पर परसेंटेज का साइन दिखा रहा होगा। ठीक है, और काफ़ी लोगों ने मुझे बोला कि मेरा अपलोड हो चुका है बट मेरे में अभी भी परसेंटेज साइन दिखा रहा है और ज़ीरो शो कर रहा है, तो हम क्या करें, हमारा अटेंडेंस अपलोड है कि नहीं है, हम कैसे कंफर्म करें। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, जो अटेंडेंस का जो ऑप्शन है ये सिर्फ ऑप्शन ही है। ठीक है, यहाँ पर डेटा भी अपलोड करने के बाद भी शो नहीं कर रहा है। ठीक है, तो आपको घबराना नहीं है, अटेंडेंस को भूल जाइए, ये छोड़ दीजिए कि अटेंडेंस का कोई सिस्टम है यहाँ पे, क्योंकि इसे सिर्फ अटेंडेंस ऑप्शन दिया गया है बट इसमें डेटा कोई अपलोड अभी नहीं हो रहा है। मैंने कई जगह पता किया और पता चला कि अटेंडेंस अपलोड करने के बाद भी शो नहीं कर रहा है। तो आप घबराइए मत, जिनका भी परसेंटेज शो कर रहा है तो इसका मतलब कुछ नहीं है, आप इसको इग्नोर कीजिए, बस इतना सोच के चलिए कि इसको हमें ध्यान नहीं देना इसके ऊपर। बट सबसे बड़ा डाउट ये होता है कि हमारी अप्रेंटिसशिप में अटेंडेंस हो रही कितनी चाहिए।
तो मैं आपको बता दूं, आपके अप्रेंटिस करियर में 75% अटेंडेंस होना ज़रूरी है, ठीक है। 75% अटेंडेंस का मतलब मेरा यह है कि जब आप एक साल की अप्रेंटिस करते हैं तो उसके अंदर कुछ छुट्टियां भी काटी होती हैं, ठीक है। उसके हिसाब से जब आप एब्सेंट होते हैं या एब्सेंट नहीं होते हैं, उसके हिसाब से आपको देखना होता है कि आपकी जो अटेंडेंस बन रही है वो 75% बन रही है कि नहीं बन रही है। मिला जुला के आपको देखना है कि जब आप एक साल के अप्रेंटिस करते हैं तो उसके अंदर आपको मेंटेन करके रखना है 75% अटेंडेंस, ज़्यादा छुट्टी नहीं लेना है, ठीक है। बट इस पर कोई ज़्यादा ध्यान नहीं देता, इस्टेब्लिशमेंट इस पर इग्नोर करते हैं और किसी भी बच्चे को अटेंडेंस के लिए तो नहीं रोका जाता एग्ज़ाम में बैठने के लिए, तो ये आप दिमाग से हटा दीजिए, ठीक है। जिनका भी अटेंडेंस से रिलेटेड जो भी कन्फ्यूज़न थे कि हमारे अटेंडेंस कम है कि क्या नहीं कम है, तो उससे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। मैं 100% कह रहा हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। बस आप अपने इस्टेब्लिशमेंट से अच्छे से व्यवहार कीजिए और उन्हें बोलिए कि हमारे प्रैक्टिकल के मार्क्स अपलोड ज़रूर कीजिए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट तो प्रैक्टिकल और सेशनल के मार्क्स हैं। अगर वो टाइमली अपलोड हो जाते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। अटेंडेंस का यहाँ पर ऑप्शन जो है आप इसे इग्नोर कर दीजिए, बिल्कुल ही दिमाग से हटा दीजिए कि कोई अटेंडेंस का सिस्टम भी है अप्रेंटिसशिप में। यहाँ पर जीरो ही शो कर रहा है फ़िलहाल, ठीक है। तो इसको हटा दीजिए दिमाग से। यहाँ पर जब चीज़ें ठीक होंगी आगे तो यहाँ पर आपको शो करने लगेगा कि आपकी अटेंडेंस कितनी है, 10% है कि 20% है, ठीक है। तो ये शो करेगा, धीरे धीरे शो करेगा, बट अभी फ़िलहाल ये अटेंडेंस का ऑप्शन यहाँ पर सिर्फ ऑप्शन ही है, इसे इग्नोर ही कीजिए। मैं ये नहीं कहता कि अटेंडेंस ज़रूरी नहीं है, अटेंडेंस ज़रूरी है एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। बट यहाँ पर ऑप्शन जो है ये शो नहीं कर रहा है अभी अटेंडेंस का, इसे ओपन नहीं किया गया है डीजीटी द्वारा। जैसे ही ओपन कर दिया जाएगा तो यहाँ पर आपकी अटेंडेंस भी शो करेगी। और मैं आपको बता दूं, आपके इस्टेब्लिशमेंट रेगुलर आपका अटेंडेंस अपलोड करते हैं और बिल्कुल टाइमली अपलोड करते हैं, तो ये मत सोचिएगा कि आपकी अटेंडेंस अपलोड नहीं होती। आप अटेंडेंस जो है आपकी अपलोड होती है, बट यहाँ पर सिस्टम के वजह से, सिस्टम एरर की वजह से आपका अटेंडेंस यहाँ पे शो नहीं करता है। बस आपको इतना ध्यान देना है। फिलहाल अभी अटेंडेंस का ऑप्शन को आप इग्नोर कीजिए और अपना सिर्फ प्रैक्टिस और सेशनल मार्क्स अपलोड करवाइए, क्योंकि वो ज़रूरी है, तभी आप एग्जाम देंगे। मे बी दोस्तों आपका अटेंडेंस से रिलेटेड जो भी डाउट था इस वीडियो के अंदर क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।